लेकिन अगर आप जील खेल रहे हो मेगा जील और आपने बोमजेस्वर को कैप्टन कर दिया तो फिर आप भाई बटलर को सैम्चन को और जैसवाल को एक को रखो दो को बार कर दो क्योंकि पहला तीसरा पांच मावर बोमजेस्वर करेगा यह आपको बतातो पहले बार में यह ने लिए तो आपका एक प्लेयर खतम हो जाएगा तो आप यह देख लेना कि पहले बैटिंग किसकी है बाद में किसकी है भाई को लाइक कर दो भाई मुझे लगता कि सारा 90% स्लेक्शन प्लेयर फ्लूप होंगे यही होता है 90% किसका स्लेक्शन है बटलर का है संजू स्लेक्शन का है और और कौन से प्लेयर बच गए हैड है कि मैंने दो करोडर वे वाली मेगा जील जीत ली है ड्रीम इलिए उनमें रिस्क लेकर भाई मैंने आपको भी बता थी प्रेडिक्शन बहुत ही जबर्दस्त मैंने प्रेडिक्शन की थी और यह मैस था आई पील का 50 20 मैज राजस्थान वर्सिज सन्राइजर्स हैदराबाज की बीच में और इस मैज में क्या ड्रीम टीम थी और मैंने आपको जो प्रेडिक्शन दी थी जिन प्लेयर को बाहर निकालने के लिए बोला था क्या वो ड्रीम टीम में है नहीं है बाई चलो दोस्तों वीडियो को स सारे भाई यान सवागत करता हम आपसे में संडे कमेंट विडियो में रिस्क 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 आपने ड्रेम लि 부분이 उन दॉमर् campus में यह सबुन सुना है रिस्क लेना पड़ेगा अगर आपको जीयल जीतính हना तो रिष्क लेना पड़ेगा मैंने आपके लिए की प्रेदिक्सन की थी तो सुन्दो भाई हाँ अगर किसी वाई को मेरी बात परिकी नए न तो आप मेरे उस लाइव से सكان called को देख सकते हो जो की अभी भी यूट्यूटूब चैनल पर है इसी चैनल में है तो सुन्दो भाई मैंने आपको बहुत सी प्रेडिक्शन दिसी सबसे पहले प्रेडिक्शन अगर आपने बहुने असुर कुमार को जील में लिया है कैप्टन किया है तो आप बना जैसवाल बटलर सैंसन या ते टोप ओल्डर में रजस्थान का टोप ओल्डर आप किसी एक पोले लेना और क्या हुआ बहुने असुर कुमार ने उन्हीं दो प्लेरों को पहले और में चलता कर दिया क्या गदब की बोलिंग की भाई तो सुनो भाई मैंने आपको क्या क्या प्रेडिक्शन दी थी नंबर वन अगर आपने बहुने असुर ट्रोप कर दिना मैस देख लो दो खिलाडी हैं बटलर सैम्सन बुवी ने पहले और में चलता कर दिया भाई देखो बुवनेस्वर पाउर कुले में तीन और कर दिता है पहला तीसरा पाच मा अब आपने कैप्टन कर दिया बुवनेस्वर को तो फिर आपने तीनों को रख जाएगा तो देखो भाई आगे जब भी बुवनेस्वर आपकी टीम में हो और कैप्टन हो तो पर आप किसी ओर टीमों के एक या दो बल्यवाज को ड्रोप कर दिना उसके बाद एक और प्रेडिक्शन मैंने क्या बोला था नितिस रेडी नितिस रेडी आपकी टीम में होन यह नहीं मुझे पता था अगर मैंने बोल्ट को लिया होता तो फिर मैं हैड या भीषेक इन में से किसी यह को ड्रोप करता बाकी मैंने अभीषेक को तो लिया नहीं था तो यह थी प्रेडिक्शन मेरी और आपको दिखाता हूं मैं वाई कि यहां पर बौवनेस्वर ने व दो विकेट बोल्ड एल्पीड़ु इस तरह लिए तो वाय' आपको ब्ता वहई बोन्स मिलता है उसके बाद देखो यहां पर जो स्पेइख़ेंगर है वह किस– –पिलेर का कितना थव आपको यहां पर दिखा रहे है। स्टार्टिंग से देखो वाई किस-किस प्लेइर का कितना सेलेक्षन था यहां पर है के नितिस रेड़ी सेलेक्षन चावालीस का पॉइंट 113 उसके बाद यहां पर देखो बहुनेस्वर सेलेक्षन 15 लगालो 97 पॉइंट ट्रेंट बोल्ट उनुसटका स्लेक्षन मातर च्या हैं नो सफ़्ट तेखाना दोनों सेक्षन से ने थे जो वीक इअ को संजु सेंस ने क्यों किंक्विन बोला था कि बोविन को आउट कर देगा उसके वाद जैस्वाल बचते है defend को अगर ऊपने बोवि गोलिया है उसके बाद Travis Head है, Roman Powell है, Natis Reddy है और मैंने बोला था, Natis Reddy आपकी टी में होनी चाहिए और मैंने दो-तिन मेंबर में Natis Reddy को लिया भी था 113 पॉइंट थे इनके, और कप्तान है, 226 पॉइंट उसके बाद Riyan Praag उसके बाद Marko Yansan, Bownessar Kumar, 97 पॉइंट टीनट राजन, 22 पॉइंट, आवेश खान, 22 पॉइंट, पैट कमींस, 24 पॉइंट तो भाई ये हैना, ड्रेम टीम का हिस्सा बने हैं, 11 पलेर और भाई देखो, आप भी हैना, ड्रेम टीम अराम से बना सकते हो लेकिन आपको प्रेडिक्सन करनी पड़ेगी, बढ़िया प्रेडिक्सन, जिस तरह मैं करके आपको जेता है प्रेडिक्सन मैंने बोला था, नितिस रेड़ी, आपकी टीम में होने चाहिए अगर बोवी आपकी टीम में हैं तो आप ना किसी दो बलेवाजों को ड्रोब कर दो शिदिश बात है अगर आपने तीनों को रखा है तो आप बोवी को आउट कर दो क्योंकि बोवी को रख लिया बटलर को रख लिया जैसवाल को रख लिया सैंसन को रख लिया तो आप कभी भी जिन्दगी में जील नहीं जीत सकते और आप इस तरह का कॉम्बिनेशन करके कभी भी जील नहीं जीत सकते दो क्रोड़ वाली तीन क्रोड़ वाली एक क्रोड़ व पर बोल डालेगा डैथ में डालेगा पाउर पले में डालेगा अगर कोई बोलर पाउर पले में बोलिंग करता है तो फिर आप सामने वाले सामने वाले टीम के दो में से किसी एक opener को रखो एक को ड्रोप कर दो तो भाई आप मेरी prediction को follow करोगे न तो आप dream million में कभी न कभी वाई करोडों की जीगल जीत सकते हो तो भाई ऐसी prediction होती हमारी इस YouTube चैनल में और भाई अब तो IPL है आग 80-20 World Cup आएगा उसमें आपको मैं बहुत बढ़िया बढ़िया prediction करके दूँगा वै तो आप अपने भाई को support करो कितनी बढ़िया prediction करके आपको देता है और खुद मैं follow भी करता हूँ हलाकि उस match में मैंने नितिस ready को captain नहीं किया सिर्फ team में रखा मुझे पता था कि भाई आज हना मार कराम नहीं है तो नितिस ready का काम बन सकता है bowling से बैटिंग से हलाकि bowling कम ही की थी लेकिन बैटिंग में भाई क्या जबरदस्थ point दिये मैंने head को कुछ नहीं बना है उस match में मुझे पता था आज मार कराम नहीं खेल रहे तो नितिस ready आज अच्छे option बन सकते है जियल के मेगा जियल के चलो भाई मैंने captain तो किया नहीं लेकिन team में रखा और मेरी जो league में अपोनेंट आई जिना उनके पास नितिस ready थाई नहीं बहुत से भाई उन्हें मार कराम को लिया था तो मैं तो जीत गया भाई prediction करके तो आप भी हमारी prediction को follow करो और आराम से भाई dream में जीतो तो दोस्तो और हाँ एक भाई का comment आया था आपको दिखाता हूँ मैं इन भाई का comment है लाला जिस्क रियाल ये नाम इनका नाम थोड़ा भाई लंबा ही तक इन्होंने कहा मैं भाई आपकी तरह से रिस्क लेता हूँ तो भाई रिस्क लेना चाहिए भाई अगर मैं नहीं लेता तो आपको लेना पड़ेगा और हाँ चैन्ने का बलिवाज है चेंडरी का कैप्टन रूतुराज गायकवार उसने भाई दो मैं तो में पतास प्लस का स्कोर कर दिया तो मैंने लाईव में बोला था कर कि आपने रूतुराज गायकवार को आज ड्रोप करना है तो भाई वो प्रेडिक्शन भाई बहुत से भाईयों के काम भी आई तो भाई ऐसी प्रेडिक्शन में आपको करके दिता हूँ तो भाई यह हमारी संडे कमेंट बोक्स वीडियो जिसमें आपके किप्शन होते हैं और मेरे आंसर होते हैं क्यों अन्य वीडियो है तो दोस्तो अगली संडे कमेंट बोक्स वीडियो में फिर आपके सामनी मैं एक और ऐसी वीडियो देखे आँगा मैं और दोस्तों मैं न है शाम को पांच यच्छा विजे की बीच भाई लाइव आता हूँ तो लाइव में भी आया करू भाई हाजरी लगाया करो पनी ताकि आपकी हेल्प हो अच्छी सची टीम बनाने में तो ठीक है दोस्तों फिर मिलेंगे एक और ऐसी संडे कमेंट बोक्स वीडियो के साथ